नमस्कार दोस्तों, मैं Rohan Sharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करेंगे सेवेंथ ऑफ मई 2022 के बारे में। 7 मई 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे एंजल नंबर के बारे में, अफर्मेशन के बारे में, अचूक उपाय के बारे में और magical time of the day के बारे में, जिसे करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर बना सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। 7 मई 2022 शनिवार का दिन रहेगा आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिन यहाँ पर दिखाई देता है। ग्रहों और नक्षत्रों की चाल बहुत ही ज़्यादा उत्तम है आज के दिन, और साथ ही साथ कुछ योग ऐसे इतने अच्छे बन रहे हैं कि ये इस दिन को और भी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर बना रहे हैं। 12 बजे के बाद का जो दिन रहेगा ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर दिन दिखाई देता है। स्पिरिचुअल पावर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहेगी, पॉजिटिविटी बहुत अच्छी है इस दिन में। इसीलिए आज के दिन में आपको दो चीज़ों का तो विशेष ध्यान यहाँ पर रखना है। पहली चीज़, अपने मन में कोई भी कोई भी नेगेटिव थॉट मत आने दीजिए। चाहे सिचुएशन कितनी भी खराब क्यों ना हो जाए, आप कितना भी ज़्यादा गुस्से में क्यों ना आ जाएं, अपने मन को, अपनी ज़ुबान को खराब मत होने दीजिएगा। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। जितना आराम से और जितना पेशेंस रख करके आप इस दिन को निकालेंगे, उतना ही ज़्यादा अच्छा दिन ये आपका निकल जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आज के दिन में आप सभी को कोशिश ये करनी है कि अपने आप को पेशेंस के साथ रखें और प्लानिंग करके हर एक चीज़ को करने की कोशिश करिएगा। बिना प्लानिंग के किसी भी चीज़ को ऐसे ही रैंडमली मत करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। दिन में जैसे मैंने कहा पावर बहुत अच्छी है, एनर्जी बहुत अच्छी है, तो उसका सही इस्तेमाल सही जगह पर करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा अच्छा बन जाएगा। फाइनेंशियली यहाँ पर चीज़ें ठीक है, दिन में कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं दिखाई देती। आज के दिन में अगर कोई दान धर्म कर लेते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसे स्पेशली अगर कहा जाए तो आज के दिन में 12 बजे के बाद किया हुआ दान और धर्म आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाएगा। कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर आपको नहीं आएगी और काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। जॉब के लिए, करियर के लिए, बिजनेस के लिए या फिर नई अपॉर्चुनिटीज़ के लिए कोई डिस्कशन करना चाहते हैं, कोई बातचीत करना चाहते हैं या कुछ कोशिश करना चाहते हैं, जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आज के दिन कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी। अगर आप नई जॉब सर्च कर रहे हैं तो आज के दिन में, स्पेशली आज के दिन में 2 बजे से लेकर के 3 बजे तक के बीच में अपने रिज्यूम्स को फॉरवर्ड करिएगा किसी न किसी को, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और डेफिनेटली उसके रिजल्ट्स भी आपको अच्छे आगे जाके अच्छे देखने को मिलेंगे।
इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए रिलेशनशिप के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। रिलेशनशिप में भी आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल सकती हैं, कुछ नए बदलाव देखने को मिल सकते हैं, कुछ नए थॉट्स, कुछ नई पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। सेहत के लिए भी ये दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है क्योंकि स्पिरिचुअलिज्म, आध्यात्म बहुत ज़्यादा अच्छा है। इस स्पिरिचुअलिज्म से जितना कनेक्ट करेंगे आप, आध्यात्म से जितना कनेक्ट करेंगे आप, उतना ही ज़्यादा आप स्ट्रांग आज बन पाएंगे। तो इसीलिए मेक श्योर कि आप अपने दिमाग को और अपने दिल को कनेक्ट करके रखें और दोनों की एनर्जी को बैलेंस करके रखें, तो ये दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव जाता हुआ दिखाई देगा। आज के इस दिन में आप सभी को दो चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करना है। पहला, अपने परिवार का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। किसी की सेहत में अगर कोई भी खराबी हो तो केयर केयरलेस नहीं होना है, केयरफुल रहना है और कंसल्ट करना है डॉक्टर से, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। परिवार के लिए आपकी सेहत ठीक दिखाई देती है, बट परिवार में किसी न किसी को अगर कोई प्रॉब्लम हो तो तुरंत आप एक्शन में आए, इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आज के दिन में आप कोशिश करिएगा कि अगर कुछ नया काम करते हैं, अगर कुछ नई चीज़ करते हैं तो उसमें किसी बड़े का इन्वॉल्वमेंट ज़रूर करिएगा, अकेले मत करिएगा। जैसे मैंने कहा प्लानिंग के साथ काम करिएगा, it means कि किसी न किसी के सहयोग से काम करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, स्पेशली बड़े के सहयोग से। तो आपसे कोई बड़ा व्यक्ति, कोई जानकार हो, कोई एक्सपीरियंस्ड पर्सन हो या फिर कोई एज में बड़ा हो, तो भी वहाँ पर आपको अच्छा रिजल्ट देगा। देश और दुनिया में यहाँ पर देखा जाए तो देश और दुनिया में भी आज का जो दिन रहेगा ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। बातचीत के रिजल्ट्स अच्छे निकलते हुए दिखाई देते हैं, परंतु साथ ही साथ किसी बड़ी बात पर, किसी बड़ी चीज़ पर कुछ विचार विमर्श भी यहाँ पर किया जा सकता है और कोर्ट की तरफ से कुछ अहम जानकारी, अहम फैसले यहाँ पर लिए जा सकते हैं या फिर कुछ बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर हो सकता है। खासकर वेस्ट डायरेक्शन में कुछ बड़ा होने के चांसेस यहाँ पर ज़रूर बनते हैं। वेस्ट डायरेक्शन, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर राशियों के लिहाज से किसके लिए दिन अच्छा और किसके लिए दिन थोड़ा सा बैलेंस करता है। देखिए राशियों में यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा वृषभ राशि के लिए, मिथुन राशि के लिए, तुला राशि के लिए, मकर राशि के लिए, कुंभ राशि के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा नंबर्स के लिए यहाँ पर बात कर लें तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर आठ के लिए दिन काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में यहाँ पर देखा जाए तो अल्फाबेट्स में A, B, H, L, S, P, T, C, M आप सभी के लिए दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव यहां पर दिखाई देता है। तो ओवरऑल सभी के लिए दिन अच्छा है, पर इनको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एडवांटेज यहां पर मिलता हुआ दिखाई देगा।
चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जन्मदिन वालों के लिए। अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि दिन आपका शानदार जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको महसूस नहीं होगी। अगर आज आपका जन्मदिन है तो ये जो आने वाला साल आपके यहाँ से बनता है, ये साल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ईयर आपका कहलाएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और कहीं ना कहीं turning point of the life बनेगा ये यहाँ पर, जहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने पड़ सकते हैं, कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं, कुछ नए रास्ते आपके खुल सकते हैं, साथ ही साथ कुछ नई चीज़ों पर आपको ध्यान फोकस करना पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ कि साल आपका शानदार जाएगा और आप अच्छे तरह से इस साल को एंजॉय करेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर अचूक उपाय के बारे में। कौन सा अचूक उपाय आपको करना है जिससे कि दिन आपका और भी ज़्यादा बेहतरीन हो जाए, कोई दिक्कत कोई परेशानी ना रहे। आज के दिन में अगर आप कहीं बाहर जाते हैं, काजल का टीका लगा के ज़रूर जाइएगा, या फिर सुबह सुबह नहाने के तुरंत बाद काजल का टीका ज़रूर लगा लीजिएगा, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि स्पिरिचुअलिज्म काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है आज के दिन में, पॉजिटिविटी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है आज के दिन में, तो इसीलिए आज के दिन जो अचूक उपाय करने हैं उस समय भी आपको काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव फील करना है, पॉजिटिव महसूस करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आज के दिन में आप लौंग का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करिएगा खाने में, लौंग की चाय सब्जी में लौंग मिला के स्वाद दे के खाइएगा तो वो भी अच्छा रहेगा। इसके अलावा आज के दिन में अगर किसी विशेष कार्य से बाहर जाते हैं तो आप मल्टी कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कि मिक्स्ड कलर आप पहन सकते हैं जिसमें एक से ज़्यादा कलर हो, जिसमें व्हाइट एंड ब्लू मिक्स हो या तो, या फिर आपका ब्लू और रेड मिक्स हो, कुछ इस तरह से मिक्स्ड कलर को अगर आप पहने तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए आज के दिन में आपको शाम के समय में पीपल के पेड़ पर एक सरसों के तेल का दिया ज़रूर लगाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इन केस अगर आप पीपल के पेड़ पर सरसों के तेल का दिया नहीं लगा पाते हैं तो आप क्या करेंगे, आप शाम के समय में या फिर जब भी संध्या का समय होता है अपने घर के मंदिर में एक चांदी के आ, कुछ भी चांदी का आभूषण ले लीजिए, चांदी का सिक्का ले लीजिए और उसके ऊपर एक दिया रखिएगा और वो दिया सरसों के तेल का होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये दिया चांदी के ऊपर रखा होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। अगर चांदी के ऊपर नहीं रख सकते तो फिर आप क्या करेंगे, मान लीजिए किसी के पास रिंग है और वो चांदी के ऊपर रख के दिया नहीं जला सकता, तो वो क्या करेगा, दिए के अंदर चांदी का वो रिंग डाल देगा और सुबह जब दिया खत्म हो जाएगा तब वो आप उस रिंग को निकाल दीजिएगा, साफ पानी से धो दीजिएगा और अपने वापस यूज़ में ले लीजिएगा। तो कल आप ये काम करिएगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। एंजल नंबर आपको कौन सा इस्तेमाल करना है वो भी आप नोट कर लीजिए फटाफट से। आज के दिन में जो एंजल नंबर आपको यूज़ करना है वो है आपका 95581। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत अच्छा नंबर है और आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नंबर यहाँ पर दिखाई देता है। एनर्जी लेवल बहुत है इस नंबर में, इसीलिए आज इस एनर्जी को अच्छी जगह इस्तेमाल करिएगा। बार बार कह रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल दिन है।
आज के दिन जो अफर्मेशन भी आपको इस्तेमाल करना है वो भी आप नोट कर लीजिए फटाफट से। बहुत ही अच्छा अफर्मेशन है आज के दिन के लिए, क्योंकि जिस तरह से एनर्जी लेवल बनता है वो अफर्मेशन भी यहाँ पर निकल के आता है। I am good and getting better. बहुत सिंपल है, I am good and getting better. मैं अच्छा हूं और बेहतरीन होता जा रहा हूं। ये आपको अफर्मेशन यूज करना है, डेफिनेटली आपको काफी ज्यादा अच्छा रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेगा। आज के दिन में magical time of the day क्या है, मतलब कि कोई विशेष कार्य करना है, कुछ विशेष शुरुआत करनी है किसी चीज की, पूरे दिन के में वो कौन सा समय है जब आप उस समय का इस्तेमाल करेंगे तो पूरे दिन में एक सबसे बेस्ट समय जो आपके लिए निकल के आता है वो आता है शाम को पाँच बजे से लेकर के छः बजे तक के बीच में। शाम के समय में पाँच से छः के बीच में कोई भी काम करेंगे तो उसके रिजल्ट्स पॉजिटिव आने के चांसेस ज़्यादा बनते हैं। सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यूज़ के लिए मैंने ऑलरेडी जो समय बताया है उसी समय पर अप्लाई करिएगा तो वहाँ पर उसके रिजल्ट्स ज़्यादा अच्छे आएंगे। ये जो समय रहेगा शाम वाला, ये किसी बड़े काम को करने का है, किसी विचार विमर्श करने का है, किसी चीज़ पर निर्णय लेने का है, तो ये समय काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है। उम्मीद करूंगा कि दिन आपका शानदार जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी और आप अच्छे से इस दिन को इस्तेमाल कर पाएंगे। उम्मीद करूंगा वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।